Hello everyone, welcome to my channel. अपने पिछले वीडियो में मैंने आपको Kalki Avatar की भाषा कला के बारे में बताया था कि किस प्रकार वो भाषाओं का ज्ञान होने के कारण, चाहे वो कोई भी जीव हो, कोई भी जानवर, पक्षी या कोई भी इंसान हो, किसी भी कंट्री का, उस भाषा को Kalki Avatar अच्छी तरह समझ सकते हैं। तो आप कोई भी किसी भी भाषा को बोलने वाला प्राणी उन तक अपनी इच्छा को पहुंचा सकता है। आज के वीडियो में मैं बात करूंगी उन दो कलाओं के बारे में जो Kalki Avatar के पास जन्म से ही होंगी, यानी उन दिव्य कलाओं को लेकर वो इस पृथ्वी पर उनका जन्म हो चुका है और बस अब इंतजार कीजिए कि कब वो हमारे समक्ष आएंगे। आज जिन दो कलाओं के बारे में मैं बात करूंगी, पहले मैं बात कर रही हूँ नृत्य कला और दूसरी मैं बात करूंगी वाद्य कला। वाद्य कला यानी वाद्य यंत्रों को बजाने की कला, और पहली मैंने बात की नृत्य कला। अब नृत्य कला के बारे में आपको तो पता ही होगा, श्री कृष्ण गोपियों के संग किस प्रकार रासलीला रचाते थे, यानी नृत्य कला में श्री कृष्ण भगवान भी बहुत ही पारंगत थे और उनकी नृत्य, उनकी रासलीला ऐसी होती थी कि गोपियां भी उनकी तरफ खींची चली जाती थी। बस यही नृत्य कला जो है वो Kalki Avatar के पास भी होगी, यानी इतने मनमोहक ढंग से उन्हें भी नृत्य कला का ज्ञान होगा और इस कला में वो इतने पारंगत होंगे कि हर किसी, हर कोई उनकी तरफ खींचा चला जाएगा। हर कोई का मतलब सारे दुनिया के लोग नहीं, जिन्हें वो अपने तक खींचना चाहें, यानी जिनके जो उनके भक्त होंगे, सच्चे भक्त, वही उनकी लीलाओं को देख पाएंगे और उनके नृत्यों को देख पाएंगे। चाहे वो भरतनाट्यम हो, चाहे वो पुडुचेरी डांस हो, चाहे वो कोई भी क्लासिकल डांस हो। हाँ, उनको डिस्को डांस आप कहेंगे, कैबरे डांस, ये सब नहीं। जो पहले के ज़माने में नृत्य होते थे, मनमोहक डांस, क्लासिकल डांस, वो डांस, वही सब नृत्य कला जो वास्तव में हमारे मन को आकर्षित करती है, वैसी नृत्य कला में Kalki Avatar पूर्ण रूप से पारंगत होंगे और भक्तों को अपनी ओर आकर्षित करेंगे। कोई भी नृत्य उनसे अछूता नहीं रहेगा। तो नृत्य कला में भी वो पारंगत रहेंगे। अब बार, बारी आती है, मैंने दूसरे पॉइंट रखा था वाद्य कला। वाद्य कला यानी इंस्ट्रूमेंट बजाना। आप में से कईयों को इंस्ट्रूमेंट बजाना आता होगा, यानी कोई ना कोई वाद्य यंत्र आप बजा लेते होंगे। बहुत सारे ऐसे मेरे व्यूअर्स होंगे, कोई सितार बजा लेता है, कोई गिटार बजा लेता है, कोई हारमोनियम बजाता है, कोई तबला बजाता है। तो श्री कृष्ण भगवान क्या बजाते थे आपको पता है? बांसुरी। और उनकी बांसुरी की ऐसी धुन होती थी कि सारी गाय, हिरन, यानी जो पक्षी थे, पशु थे, गोपियां थी, उनके ग्वाल बाल थे, सब लोग बांसुरी की धुन सुनते ही अपना अपना काम छोड़कर उनकी ओर खींचे चले आते थे। तो सिर्फ बांसुरी की धुन कितनी अच्छी होती थी, लेकिन Kalki Avatar जो होंगे सिर्फ बांसुरी नहीं बल्कि बांसुरी के साथ भी वो हारमोनियम भी बजा लेंगे, तबला भी बजा लेंगे, और भी कई वाद्य यंत्र जो हैं, सितार है, और भी कई वाद्य यंत्र में वो पारंगत होंगे। यानी अपनी नृत्य कला और अपने वाद्य यंत्रों को बजाकर वो दूसरों को अपनी ओर आकर्षित कर सकते हैं। ऐसी कला उनके पास है। लेकिन अभी ये भी सवाल उठता है कि किन लोगों को वो अपने वाद्य यंत्रों के द्वारा सम्मोहित करेंगे या आकर्षित करेंगे। फिर से मैं वही कहूंगी कि उनके जो सच्चे भक्त होंगे, जो वास्तव में उन पर संदेह नहीं कर रहे हैं। आज भी कितने सारे नास्तिक ऐसे हैं जो कह रहे हैं कोई कल्कि नहीं है, कोई Kalki Avatar नहीं है, कोई नहीं आने वाला है। आपकी मर्जी, मैं जो मानती हूँ, जो मेरा विश्वास है भगवान में, मैं उसके लिए आप लोगों के समक्ष अपनी मनोभावनाओं के साथ और जो वेदों पुराणों में लिखा गया है उसके आधार पर Kalki Avatar के लिए अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आ रही हूँ, ताकि आप लोगों को भी Kalki Avatar के बारे में नई नई जानकारी प्राप्त हो सके। तो आज मैंने अपने वीडियो में बताया नृत्य कला और वाद्य यंत्रों को बजाने की कला Kalki Avatar के पास जन्म से ही होगी, यानी ये वो दिव्य कलाएं होंगी जो कि उन्हें बाय बर्थ भगवान के द्वारा दी गई रहेंगी, सौंपी गई रहेंगी। जिस प्रकार शंकर भगवान ने उन्हें फरसा दिया, उसी प्रकार ये उनको देवताओं द्वारा, शंकर भगवान द्वारा दी गई रहेगी और इसका उपयोग वो कलयुग में करेंगे। यानी सिर्फ लड़ाई नहीं लड़ेंगे, लड़ाई लड़ने के अलावा भी उन्हें नृत्य भी आएगा और वाद्य यंत्रों को बजाने की कला भी आएगी। अगले वीडियो में कुछ और उनके कलाओं के साथ, उनकी और विशेषताओं के साथ आपके समक्ष फिर से आऊंगी। Thank you very much for watching my video.